कुछ और पैटर्न है जिसको हम प्रिंट करेंगे। तो अब जैसे इसमें क्या है कि पिरामिड, हाफ पिरामिड हो गया, इसको हमें प्रिंट करना है। तो अभी सबसे पहले हमें ये सोचना है कि हमारा जो लूप है वो किस तरीके से हमारा एग्जीक्यूट होगा। हमें ये नहीं सोचना है कि प्रिंट क्या करना है, वो हम बाद में सोचेंगे। सबसे पहला हमारा जो मोटिव होना चाहिए कि हमें किस तरीके का पैटर्न है वो है। यहाँ पे क्या है, अगर देखा जाए तो ये ये जो है यहाँ पे ये फर्स्ट है, तो यानी कि अगर ये फर्स्ट लाइन है तो यहाँ पे एक बार प्रिंट हो रहा है, ये सेकेंड लाइन है दो बार प्रिंट हो रहा है, थर्ड लाइन है तीन बार प्रिंट हो रहा है, फोर्थ लाइन है फोर टाइम्स प्रिंट हो रहा है, फिफ्थ लाइन है पांच बार प्रिंट हो रहा है, ये सिक्स्थ लाइन है सिक्स बार प्रिंट हो रहा है। तो अभी मैं सारे जो कि इसी तरीके और भी बहुत सारे हमारे पैटर्न है, तो इसलिए मैं फ़िलहाल के लिए ये रिमूव कर रहा हूँ। वैसे आप इसको रख सकते हो, कोई इशू नहीं है, मतलब इसी पैटर्न पे मैंने और भी बहुत सारे पैटर्न लिख रखे हैं, इसलिए मैंने इसको रिमूव किया। तो यहाँ पे हमें एक बात पता चल गया कि जिस जो भी लाइन नंबर जितना है हमारा उतनी बार प्रिंट करना है। क्लियर? यहाँ पे फोर्थ लाइन है तो चार टाइम्स प्रिंट करना, फिफ्थ लाइन है तो फिफ्थ मतलब फाइव टाइम्स प्रिंट करने हैं। तो अभी सबसे पहले अब हम क्या सोचेंगे, इसके लिए हम लिखते हैं। तो जैसे क्या होगा कि यहाँ पे for loop I is equal to one, मैंने आई आउटर लूप के लिए ले लिया। जैसे यहाँ पे अगर मैं बात करूँ आई इसके लिए ले लिया और इधर के लिए मैंने जे लिया, तो I one I greater than equal to five, या हम यहाँ पे आई लेस देन सिक्स कर सकते हैं। यहाँ पे इक्वल कर दिया इसलिए फाइव हमारा चाहिए। अगर यहाँ पे इक्वल का साइन नहीं दे रहे हैं तो हम यहाँ पे सिक्स लिख सकते हैं। आई प्लस प्लस, यहाँ पे दोबारा जो नेस्टेड जो लूप होगा यहाँ पे मैंने जे लिया। अब यहाँ पे ध्यान देने वाली बात है कि जे यानी कि आई अगर एक है तो जे भी एक बार चल रहा है, आई अगर दो है मतलब अगर दो लेके आया आई तो ये जे भी टू टाइम्स चल रहा है, अगर ये थ्री है तो थ्री टाइम्स चल रहा है। यानी कि यहाँ पे कंडीशन क्या हो रही है कि हमारा जितना आई का जितना वैल्यू है जे उतना ही बार चल रहा है। और अगर किसी भी चीज़ को हम बोले कि यहाँ तक काउंट करो, अगर कोई बोल रहा है कि फाइव तक काउंट करो, इसका मतलब क्या है कि वन से लेके फाइव तक काउंट करो। कोई बोल रहा है कि सिक्स तक काउंट करो तो हमारा अंडरस्टूड होता है वो क्या कि वन टू सिक्स तक काउंट करो। तो उसी तरीके से यहाँ पे क्या है कि I one है तो जे भी वन टाइम चले, अगर टू है तो टू तक चले, यानी कि आई का जितना वैल्यू रहेगा उतना तक हमें वो प्रिंट करना है। तो सिंपली क्या होगा, जे हमने वन से स्टार्ट किया, जैसे अभी मैंने बताया कि कोई बोल रहा है कि फाइव तक काउंट करो, इसका मतलब कि फाइव वन टू फाइव, तो उसी तरीके से जे मैंने वन से स्टार्ट किया और आई का जितना वैल्यू रहेगा जे इक्वल टू आई, यानी कि उतना ही तक काउंट करे। और फिर यहाँ पे कि जे क्या हो जाएगा प्लस प्लस, और यहाँ पे फिर मैंने क्या लिखा प्रिंट एफ, और यहाँ पे ये मैंने बंद कर दिया और यहाँ पे प्रिंट एफ न्यू लाइन और यहाँ पे बंद। तो अब यहाँ पे क्या है कि अब जैसे इसको ड्राई रन करके एक बार देख लेते हैं कि आई जब हमारा वन हुआ तो जे भी, और तो ये कंडीशन ट्रू हुई, यहाँ पे चेक हुआ, इसके अंदर आया और यहाँ पे क्या हुआ, जे इनिशियलाइज हुआ वन से और यहाँ पे वन हो गया, फिट हो गया क्योंकि आई का वैल्यू वन, तो ट्रू हुआ, यस ट्रू है। तो यहाँ आके प्रिंट करें। अभी फ़िलहाल के लिए हम क्या कर रहे हैं, प्रिंट कर रहे हैं स्टार। तो ये जो है स्टार प्रिंट, स्टार जो है ये वाला प्रिंट हो गया। उसी तरीके से अब यहाँ पे क्या आई कितना हो, जे कितना होगा, टू, टू पे कंडीशन क्या हो गई, फेल हो गई। तो फेल होने के बाद ये डायरेक्ट यहाँ से बाहर आ जाएगा और बाहर आने के बाद यहाँ पे, यहाँ पे टू कंडीशन फेल हो गई। तो जैसे फेल हुआ तो यहाँ पे आया, अगर ट्रू होता तो इसके अंदर वाले में आता, लेकिन अगर फेल हो गए तो इसके बाहर आया तो पता चला कि न्यू लाइन प्रिंट करे, तो नेक्स्ट लाइन यहाँ पे कंट्रोल आ गया। अब यहाँ पे जैसे कंट्रोल, अब ये कंडीशन यहाँ पे जैसे ख़त्म हुआ तो दोबारा से कंट्रोल यहाँ पे गया। यहाँ पे जाने के बाद आई का वैल्यू कितना हो गया, टू हो गया। तो टू यहाँ पे चेक किया, कंडीशन ट्रू, ओके। ट्रू होने के बाद फिर ये जो है इसके अंदर एरिया वाले में आ गया। फिर यहाँ पे आके जे दोबारा से इनिशियलाइज कर रहा है वन से, लेकिन इस बार कितनी बार चलेगा, जो जे है कहाँ तक जाएगा, टू तक। वन से स्टार्ट करके टू, तो इस बार टू प्रिंट किया, फिर कंडीशन फेल हो गई इसी, और यहाँ पे आया न्यू लाइन प्रिंट किया, फिर नेक्स्ट टाइम थर्ड थ्री होगा तो ये थ्री टाइम्स प्रिंट होगा। तो ये <coughs> सॉरी, तो ये क्लियर हो गया, यानी कि इस तरीके से प्रिंट होगा। अब इसी से मिलता जुलता हमारे पास बहुत सारा पैटर्न है, ये वाला एक दो तीन पैटर्न। तो यहाँ पे क्या हो रहा है कि अब यहाँ पे आई, आई के जो वैल्यू है वो हमारा ऐसे जा रहा है थ्री फोर फाइव, तो यहाँ पे ये सेम हो रहा है, हम्म, ये कुछ भी रहे तो यानी कि ये जो वैल्यू है वही हम प्रिंट कर रहे हैं। तो सिंपली यहाँ पे जो स्टार था इसके जगह हम परसेंट डी और यहाँ पे वैल्यू की जगह अगर आई प्रिंट कर दें तो ये प्रिंट हो जाएगा। यहाँ पे क्या वन टू थ्री फोर फाइव, यहाँ पे वैल्यू वन, यहाँ पे जब टू है तो वन टू टू जा रहा है, थ्री है तो वन टू थ्री, यानी कि ये क्या लाइक जिस तरीके से जे बढ़ रहा है वही तो है, वन टू थ्री फोर, जे का वैल्यू वन से स्टार्ट हो गया, वन टू फाइव हो गया। तो यहाँ पे अगर हम जे का वैल्यू प्रिंट कर दें तो ये हमारा ये पैटर्न प्रिंट हो जाएगा। यहाँ पे स्टार की जगह हम जे, यहाँ पे जे हमें परसेंट डी और जे लिखना है, ना कि डायरेक्ट जे। वैसे वो तो क्लियर है ऑलरेडी, मैंने बता रखा है पूरे डिटेल में। अगर आप डायरेक्ट इस वीडियो पे मतलब लैंड किए हो तो आपको मैं रिकमेंड करूँगा कि जाके आप बेसिक्स के कुछ वीडियो देखो फिर यहाँ पे आओ, नहीं तो कंफ्यूजन हो जाएगी और क्लियर भी नहीं होगा। तो यहाँ पे जे प्रिंट कर दिया। उसके बाद अब यहाँ पे कुछ इसी से मिलता जुलता पैटर्न है, लेकिन ये रिवर्स में है।
तो यहाँ पे अब क्या कर रहे हैं, रिवर्स में प्रिंट करना है। तो एक तो हम एक्स्ट्रा वेरिएबल लेके हम इसको कर सकते हैं, लेकिन वो थोड़ा सा बोल सकते कि लेंदी बोल सकते हैं प्रोग्राम हम, लेकिन हम ले सकते हैं ऐसा। जैसे एक वेरिएबल ले लिया हमने, इनिशियलाइज कर दिया फाइव, उसमें जैसे एक वेरिएबल ले लिया हमने के, के में फाइव कर दिया, और के में और हर एक लूप के एक के बाद यहाँ पे मैंने इनिशियलाइज कर दिया, यहाँ पे के इज इक्वल टू फाइव और उसको प्रिंट कर दिया फाइव, और यहाँ से जैसे बाहर आएगा नेक्स्ट नेक्स्ट यहाँ पे लास्ट लाइन में हम के माइनस माइनस कर देंगे, तो फिर ये लूप ऐसे चलेगा। लेकिन प्रिंट क्या करेंगे के, तो नेक्स्ट लाइन में आएगा अब के फोर हो गया, तो वहाँ पे क्या हो जाएगा, हम फिर प्रिंट क्या कर रहे हैं फोर फोर, मतलब के प्रिंट कर रहे हैं, तो वहाँ पे फोर फोर प्रिंट हो जाएगा। फिर थ्री थ्री के का वैल्यू यहाँ पे रिड्यूस कर रहे हैं। तो लेकिन उससे बेटर हम एक और अप्रोच अप, मतलब वो कर सकते हैं, वो क्या कि हम डायरेक्ट लूप ही रिवर्स कर देते हैं। तो उसके लिए हम एक दूसरा प्रोग्राम लिख लेते हैं, मतलब प्रोग्राम का बस सिंपल सा फॉर, और यहाँ पे मैंने क्या किया कि यहाँ पे i is equal to five और i greater than equal to one और i minus minus. इस बार लूप कहाँ से स्टार्ट हो रहा है, फाइव से स्टार्ट होके वन तक जा रहा है, और यहाँ पे ये डिक्रीजिंग ऑर्डर में हमारा लूप हो गया। और यहाँ पे मैंने ओपन किया और फिर फॉर, और j भी हमारा क्या फाइव से स्टार्ट करके, और उसके बाद हम ये जैसे क्या है कि सेम हमारा क्या था, ये वन तक नहीं जा रहा है, मतलब ये क्या है कि फाइव एक बार जा रहा है, फिर दो बार, फिर तीन बार। तो यहाँ पे हमने क्या किया, j greater than equal to i comma और j माइनस माइनस, यहाँ पे हो गया। अब यहाँ पे क्या हो गया, प्रिंट एफ, और यहाँ पे फिर, और यहाँ पे मैंने लिखा एक line print F slash N new line, और यहाँ पे इसको क्लोज कर दिया। तो अब यहाँ पे जो भी हम प्रिंट कर, इवन कि अगर हम यहाँ पे स्टार देते हैं तो हमारा सेम ये वाला हमारा प्रिंट हो जाएगा, लेकिन ये इस तरीके का प्रिंट फाइव फोर नहीं, ये नहीं, गलत हो जाएगा। हम्म, ये मतलब रिवर्स ऑर्डर में हमारा ये प्रिंट हो जाएगा। जैसे अगर स्टार देते हैं तो यहाँ पे एक स्टार, फिर दो स्टार, फिर तीन स्टार, हाँ यही वाला प्रिंट होगा। अगर वहाँ पे हम स्टार देते हैं तो सेम इसी पैटर्न में प्रिंट हो जाएगा। अब यहाँ पे क्या है कि हमें क्या प्रिंट करना है, हम्म, यहाँ पे क्या है कि फाइव है, यहाँ पे आई फर्स्ट टाइम क्या हो रहा है, फाइव हो रहा है। फाइव आने के बाद ये फिर कितनी बार, यहाँ भी आई फाइव, तो यानी कि वन टू वन वो एक बार चलेगा। और हम यहाँ पे क्या प्रिंट कर दे रहे हैं, आई। तो अगर यहाँ पे हमने आई प्रिंट कर दिया तो ये प्रिंट हो जाएगा। नेक्स्ट टाइम फोर आएगा तो यहाँ पे फाइव फोर दो बार लूप चल रहा है, लेकिन हम प्रिंट आई कर रहे हैं तो फोर फोर प्रिंट कर जाएगा। थर्ड टाइम जब आएगा तो आई का वैल्यू थ्री है, हम यहाँ पे आई प्रिंट कर रहे हैं तो थ्री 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 तीन बार प्रिंट हो जाएगा। लेकिन यहाँ पे जे पाँच से स्टार्ट हो रहा है और थ्री तक जा रहा है, मतलब थर्ड लूप में, तो यानी कि फाइव फोर थ्री, यानी कि जे डिक्रीज कर रहा है। तो अगर सिंपली यहाँ पे हम आई की जगह अगर जे प्रिंट कर दें तो हमारा ये वाला पैटर्न प्रिंट हो जाएगा। यहाँ पे एक चीज़ मैंने फुल्ली प्रोग्राम नहीं लिखे हैं क्योंकि ऑलरेडी आपको पता है, बस मैं ये समझा रहा हूँ। और ये क्या है कि मैं ये सारे को एक बार डिटेल में नहीं समझा रहा हूँ कि ये कैसे ड्राई रन नहीं, एक अगर समझ में आ जाएगा तो सेम वही पैटर्न पे हो रहा है, तो वो आपको एनालिसिस करने है कि किस तरीके से वो प्रिंट हो रहा है वैल्यूज़ को चेंज कर करके। तो क्योंकि सिंपली हमें बस ये समझना होता है कि किस तरीके का हमारा पैटर्न चाहिए, बाकी प्रिंट क्या करना है हम वो बाद में डिसाइड करते हैं। जैसे ये मैंने पहले बताया कि इस लूप के थ्रू भी हो सकता है हम एक डिफरेंट वेरिएबल लेकर और उसका वैल्यू हम इन डिक्रीज करते जाएं। तो ये हमारा एक डिफरेंट जो पैटर्न था ये हो गया। आगे फिर देखते हैं, अगर कोई पैटर्न मिला तो मैं बताऊंगा। ये आप लिख सकते हो।